2019 में भारत ने कुछ ऐसा हासिल किया जो भारत को उन चुनिंदा देशों की लिस्ट में लाकर खड़ा कर दिया जिसमें केवल गिने चुने ही देश हैं और उस प्रोजेक्ट का नाम है मिशन शक्ति। पहली बार आपने इसे रिपब्लिक डे परेड पर भी देखा था और इसे अनाउंसमेंट करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने खुद एक लाइव ब्रॉडकास्ट किया था जो जिसमें उन्होंने देश को संबोधित करके मिशन शक्ति के बारे में बताया था और पहली बार ग्यारहवें अध्याय में डेफ एक्सपो के मिशन शक्ति को दिखाया जा रहा है और काफ़ी लोग मिशन शक्ति को देखने के लिए आ रहे हैं। और अगर डेफ एक्सपो जो कि लखनऊ में काफ़ी बड़े ग्राउंड में फैला हुआ है, लेकिन जो चीज़ सबसे ज़्यादा ऊंची और सबसे ज़्यादा आकर्षित है वो है मिशन शक्ति। ये है वो मॉडल जो कि DRDO defence research and development organisation जो कि रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है, उन्होंने ये ऑपरेशन किया था और ये बहुत ही सक्सेसफुल ऑपरेशन रहा। इस किस तरह से काम करता है, क्या इसकी खासियत है, क्या क्या इसके मायने हैं, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं यू रा, यू राजा बाबूजी जो कि डायरेक्टर हैं, जिन्हें बेसिकली एग्जीक्यूशन के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी डीआरडीओ चेयरमैन द्वारा कि मिशन शक्ति किस तरह से एग्जीक्यूट किया जाए। बाबू सर, इंडिया न्यूज़ से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हम देख रहे हैं कि काफ़ी लोग यहाँ पर आ रहे हैं, अभी भी देखिए लोग फ़ोटो खिंचा रहे हैं पीछे, इसके साथ में सेल्फी ले रहे हैं, काफ़ी आकर्षित चीज़ है ये। आ, इससे पहले कि हम थोड़ा टेक्निकलिटी पे और बाकी चीज़ों पे जाएं, मैं चाहता हूँ हमारे दर्शकों को आप बताएं कि मिशन शक्ति है क्या, इसके मायने क्या हैं देश के लिए, देश की सुरक्षा के लिए।
एक्चुअली जो आप देख रहे हैं मिशन शक्ति, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट था देश के लिए, क्योंकि देश को एक चीज़ होता है एक कैपेबिलिटी बिल्ड करना, और दूसरी बात होती है बाकी दुनिया को दिखाना है हमारे पास क्या कैपेबिलिटी है।
जी। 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 जी।
क्योंकि आज का दिन you know दुनिया जिसी को you know समर्थन देती है और जिसी को मानती है जिसके पास ताकत है, और देश के लिए एक चीज़ है जिसको दुनिया का हम अपना ताकत दिखा पाए।
जी। जी।
तो बेसिक रिक्वायरमेंट ये था, तो दुनिया का हम लोग दिखाना चाहते हैं कि हाँ हमारे पास कैपेबिलिटी है जिसको जैसे सैटेलाइट्स को इंटरसेप्ट करने का, क्योंकि आजकल आप जानते हैं you know space has become fourth dimension.
हाँ।
तो and more more and more and more countries you know space में स्पेस टेक्नोलॉजीज में काम कर रहे हैं और you know अपना सैटेलाइट मिलिट्री हो you know civil हो, हर तरफ का सैटेलाइट यूज़ कर रहे हैं।
जी। जी।
अगर कोई you know दुश्मन कोई हमारा सैटेलाइट से छेड़छाड़ करे या हमारा सिक्योरिटी को थोड़ा अफेक्ट करने लगे, तो हमारे पास ऐसा एक वेपन होना चाहिए जिससे हम उसको हम न्यूट्रलाइज कर पाएंगे।
जी। जी। आ, मैं चाहता हूँ दर्शकों को अगर हम बता सकें कि आ, आ, ये काम कैसे करता है और ये क्या-क्या हिस्से हैं। जैसे हमें दिखाई दे रहा है कि आ, वहाँ पर कैमरा से दरख्वास्त करूँगा कि जैसे कि एक, एक ट्रक सा कुछ स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, बीच में कुछ और मशीन्स हैं, फिर ये एक लॉन्चर टाइप दिखाई दे रहा है और ये एक मिसाइल है। आ, सर, बाबू सर, अगर आप दर्शकों को बता सकते हैं कि ये काम कैसे करता है।
बेसिकली आप जो देख रहे हैं ये वाला एक लॉन्चर है।
जी। हाँ।
लॉन्चर का सामने you know basically trailer based launcher है, सामने प्राइम मोवर है जिसको यहाँ पे खींच के ले जाएगा।
हाँ। ओके।
हाँ, इसका प्राइमरी लॉन्चर का रोल होता है to transport and then launch.
Okay.
तो same launcher should be able to do You should be able to carry and erect it when is required and then launch also.
Okay.
So this launcher is specially designed for this purpose.
अच्छा।
The missile is carried carried horizontally and when you come to the place and made it vertical and then launched.
Okay.
And बाकी जो मिसाइल देख रहे हैं basically you know this is the basic missile. आपको जो हाँ जो लाल रंग है बेसिकली इसमें रॉकेट मोटर्स है।
ये जो लाल और सफ़ेद रंग का स्ट्रक्चर हाँ। ओके।
बिकॉज़ अभी ये मिसाइल का आपने पढ़े होंगे अपने न्यूज़पेपर और you know TV में पढ़े होंगे। इसका इंटरसेप्शन हुआ था थ्री आसपास you know two eighty five kilometre altitude में।
ओके।
और इंटरसेप्शन रिलेटिव वेलोसिटी था टेन किलोमीटर्स पर सेकेंड।
ओके।
तो दोनों आर्टिकल्स के बीच में जो डिस्टेंस होता था टेन किलोमीटर्स पर सेकेंड स्पीड से जा रहा था। तो उसके लिए एक तो ऊँचा भी जाना है और उसका सफिशिएंट वेलोसिटी भी होना चाहिए, उस तेजी गति के गति से भी जाना है।
तेज़ी गति से भी जाना। जी।
इसके लिए जो आपको लाल लाल से लाल रंग जो देख रहे हैं बेसिकली इसमें रॉकेट मोटर्स है।
हाँ। ओके।
ये ऊँचा ले जाके देन ऊपर जो सफ़ेद वाला देख रहे हैं वो किल व्हीकल है।
अच्छा।
इसका एक स्पेशलिटी है, ये किल व्हीकल बुलेट की तरफ जाके इनकमिंग टारगेट को नुकसान कर लेती है, पूरा न्यूट्रलाइज कर लेती है।
ओके।
इसमें वारहेड वगैरह नहीं है, ये खुद
टकरा जाते उससे जाके।
टकरा जाते हैं और वेरी वेरी हाई वेलोसिटी से।
ओके।
अगर हमारा मिसाइल तीन किलोमीटर रफ्तार से जा रही है और आगे वाला सात किलोमीटर सात किलोमीटर आ रहा है तो इम्पैक्ट होगा।
हाँ।
जब रिलेटिव वेलोसिटी टेन किलोमीटर होता है बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट होता है।
ओके।
इससे पूरा टारगेट पूरा न्यूट्रलाइज हो जाता है।
ओके।
जो जो लाल रंग basically this propulsion is used to take it to high altitude and then give sufficient velocity to the kill vehicle.
हाँ। Okay.
So this is what uh, the entire missile is. Of course, you know, you have a support structure through which the missile is attached to the launcher.
Okay.
तो ये बेसिकली तीन पार्ट्स है, एक तो मिसाइल है, दूसरा लॉन्चर है and third is the prime mover है।
हाँ। ओके, तो इसका मतलब ये जो ये जो ट्रक सा एक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, इसका मतलब है कि इसको कहीं भी लेके जा सकता है, जाया जा सकता है, कहीं से भी कोई एक स्पेशल स्पेस शटल या फिर लॉन्च लोकेशन की ज़रूरत नहीं है।
नो नो, इसका uh, हमने जानबूझ के हमें मोबाइल लॉन्चर में किया था क्योंकि हमारे पास फ्लेक्सिबिलिटी रहे, तो हम कहीं भी, भी लॉन्च लॉन्च कर सकते हैं, मिसाइल कहीं प्रिपेयर कर सकते और ले जाके सही जगह से उसका लॉन्च भी कर सकते हैं हम लोग।
हाँ। ओके। कहीं से भी, दिल्ली, लखनऊ, कश्मीर, कन्याकुमारी, कहीं से भी।
नहीं मतलब you know उसका नहीं वैसा yes practically yes, but again what happens इसका जो
अच्छा, स्ट्रेटेजिकली लोकेशन तो हाँ चूज करना पड़ेगा।
नहीं, इसके लिए ऐसा कोई स्पेशल जगह का जरूरत नहीं है, but only thing is safety.
okay.
You know हम जाके you know Delhi के बीच नहीं कर, नहीं कर सकते क्योंकि आसपास थोड़ा कम से कम you know rocket motor है, you know propulsion, थोड़ा सेफ्टी देखना पड़ेगा।
ओके।
बट अदरवाइज अगर दिल्ली से बाहर आके आउटस्कर्ट से करना या दिल्ली में ऐसा दो तीन किलोमीटर का you know कोई जगह हो, दो तीन किलोमीटर नहीं, अगर you know पचास सौ एकड़ का जगह हो वहीं पे भी लॉन्च कर सकते हैं हम लोग।
वही भी सकते हैं। बाबूजी हमारे साथ में बने रहिए, इससे पहले कि मैं इसकी थोड़ी और महत्वता का महत्वता के बारे में बात करूं। जो बाबू सर ने एक महत्वपूर्ण बात बताई दर्शकों को समझने के लिए कि ये जो एक ट्रक सा स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, ये बेसिकली इसलिए है क्योंकि ये इसे कहीं भी लेके जाया जा सके और बीच में ये जो पूरा सिस्टम है ये लॉन्चर, ये मशीन जब ये जो रॉकेट है ये जब हम एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते हैं तो ये इस पोजीशन में जाता ही नहीं है। ये जो अभी इस समय वर्टिकल पोजीशन जो एकदम सीधे तरीके से खड़ा है 90 डिग्री पर, ऐसे जाता ही नहीं है। ये जो नीचे आपको सिस्टम पे हुक सा दिखाई देगा एक ट्रक नुमा मशीन के ऊपर, ये बेसिकली वहाँ पर हॉरिजॉन्टली लेके जा सक जा, जाया जाता है ताकि जल्द से जल्द इसे एक जगह से दूसरी जगह लेके जा सके। और ये जो ठीक ये जो आपको हुक सा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है यहीं पर इसे बांध कर लेके जाया जाता है और तुरंत ही इसे 90 डिग्री पर खड़ा करके कहीं से भी लॉन्च किया जा सकता है। और ये जो लाल स्ट्रक्चर राजू सर ने जैसा बताया बाबू सर ने कि ये एक्चुअली में उसे उस तेज गति से उस ऊंचाई तक लेके जाने के लिए काम आता है। और जो मेन वेपन है वो वही सफ़ेद वाला ऊपर का हिस्सा है जिसमें तिरंगा बना हुआ है और डीआरडीओ का लोगो है, जो कि दुश्मन मिसाइल या फिर दुश्मन सैटेलाइट पर टारगेट करने के लिए उस और उसे पूरी तरह से ध्वस्त किया जा सकता है। सर, इससे पहले कि आपको मैं जाने दूं, एक लास्ट प्रश्न, ऐसे कितने देश हैं जिसके पास इनकी इस तरह की क्षमता है और भारत के लिए इसके लिए क्या मायने हैं?
ना, हम हम हमारा देश है, चौथा देश बन गया था और एक एक टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेटर थी और इससे ये महसूस हो गया कि हम लोग कर सकते हैं ऐसा वाला काम। अगर इससे भी कुछ ज़्यादा करना है उसके लिए डीआरडीओ पूरा तैयार रहे, डीआरडीओ का पूरा कोशिश कर रहेगी कि क्यों जो भारत जो देश के लिए जो भी चाहे टेक्नोलॉजी, डिफेंस टेक्नोलॉजी हम दे देंगे डीआरडीओ की तरफ से।
बहुत बहुत शुक्रिया बाबू सर। डीआरडीओ तैयार रहेगा और देश हमेशा ही डीआरडीओ पर काफ़ी उम्मीद रखता है और जिस तरह से मिशन शक्ति की बात कहें तो देश को गर्व है डीआरडीओ पर, जिस तरह से इन्होंने भारत को केवल एक पूरे विश्व में चौथा ऐसा एक देश बना दिया जो कि मिशन शक्ति के ज़रिए सैटेलाइट दुश्मन देशों की मार गिरा सकता है, ध्वस्त कर सकता है। ये एक महत्वपूर्ण बात इसलिए भी है क्योंकि जनरली हम देखते हैं कि या तो ज़मीन पर या पानी में या हवा में आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, यही तीन कन्वेंशनल जहां पर युद्ध होता है, लड़ाई होता है। लेकिन अब दो नए आयाम खुल रहे हैं, साइबर और स्पेस। और स्पेस में जिस तरह से एक डेटरेंस की ज़रूरत होती है वो भारत ने तैयार कर लिया है मिशन शक्ति के ज़रिए। कैमरामैन हरिओम के साथ मैं आशीष सिंह, डेफ एक्सपो लखनऊ से इंडिया न्यूज़ के लिए। मेरे दाईं तरफ और मेरी बाईं तरफ दो ऐसी गाड़ियां हैं जो आपको जल्द ही भारतीय सेना या फिर जो पैरामिलिट्री है उन दोनों द्वारा ऑपरेशन में स्पेसिफिकली जो कश्मीर हो या फिर नॉर्थ ईस्ट के कुछ एरियाज़ हो या फिर दिल्ली मुंबई में भी अगर कोई किसी तरह के दंगे फसाद हो रहे हो वहाँ पर, या फिर कोई आतंकवादी घटना हो वहाँ पर ये दोनों गाड़ियाँ आपको दिख जाएंगी। दोनों गाड़ियाँ बहुत विशेष हैं, इससे पहले आपने कभी देखी नहीं होंगी, एटलीस्ट इस्तेमाल करते हुए तो किसी आर्मी को, किसी पैरामिलिट्री को या फिर किसी पुलिस को नहीं देखी होगी, लेकिन आने वाले कुछ सालों में दिख सकते हैं। सबसे पहले ये जो गाड़ी आपके सामने है ये है A U G V autonomous unmanned ground vehicle यानी बिना ड्राइवर के चलने वाली गाड़ी। इसीलिए इसका नाम है ऑटोनॉमस यूजीवी। ये बिना ड्राइवर के चल सकती है। इसकी जो सबसे खास बात ये है कि इसे बिना ड्राइवर के आप लगभग एक किलोमीटर की दूरी से रिमोट से कंट्रोल कर सकते हैं और ये मैनुअल तरीके से भी चल सकती है और जो टेली ऑपरेशन होता है, जैसे कि टेलीफोनिक तरीके से वो भी हो सकता है। ये लगभग 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकती है और क्रॉस कंट्री भी कर सकती है और ये लगभग जो ड्यूरेशन है उसे एक्टिव मोशन मोड में रखने का ये दो घंटे तक रह सकती है। ये ऑब्स्टिकल अपने आप, चाहे स्पीड ब्रेकर हो, गड्ढे हो या फिर कोई सामने चीज़ हो, उसे अपने आप अवॉइड कर लेती है। और जो स्ट्रक्चर्ड एनवायरनमेंट है वो बेसिकली जीपीएस के ज़रिए भी इसे प्लान इसे ड्राइव करने के लिए तैयार किया गया है। अब आप खुद ही इमेजिन कर सकते हैं कि अगर ये गाड़ी जो कि ऑटोनोमस यूजीवी है, जो कि मिलिट्री कॉम्बैट कलर में आपको दिखाई दे रही है, वो अगर बिना ड्राइवर के चलेगी तो इसका क्या इस्तेमाल होगा? जाहिर सी बात है, अगर आ, जैसे कश्मीर में आपने देखा होगा कि अगर कोई आतंकवादी किसी घर में है और वो बाहर नहीं आ रहा है तो वहाँ पर उस घर को उड़ाने के लिए भी आ, हमारे जवानों को और पैरामिलिट्री के जो सुरक्षाकर्मी हैं, जम्मू कश्मीर पुलिस के हैं, उन्हें उस घर के अंदर जाके कम से कम उस घर को उड़ाने के लिए भी वहाँ जाना पड़ता है, बम लगाना पड़ता है। लेकिन ये एक ऐसा व्हीकल है क्योंकि इसमें ड्राइवर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये आप दूर से ऑपरेट कर सकते हैं। लगभग जैसे मैंने बताया कि जो इसका रेंज है जो आप रिमोट कंट्रोल से कर सकते हैं वो है एक किलोमीटर दूर। एक किलोमीटर दूर से ही आप बिना ड्राइवर के इस गाड़ी को ऑपरेट करके भेज सकते हैं। वहाँ पर इस पर अगर आप समझिए आपने लगभग बारूद रख दिया और किसी तरह का बम रख दिया तो वो लगभग साढ़े चार सौ से पाँच सौ किलोमीटर तक का वजन इसमें आप डाल के जहाँ पर आपको टारगेट है उस तरफ भेज सकते हैं। तो इसलिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण व्हीकल है। इसके अलावा अगर हम देखें तो एक और इस तरह की एक गाड़ी बनाई गई है जो कि अभी तक इंडक्ट तो नहीं हुई है किसी पुलिस या फिर आर्मी में, लेकिन जो इसकी क्षमता है वो मेन वो है जो आपको गाड़ी के ठीक ऊपर आपको जो दो गोल शीशे दिख रहे हैं, वो जो शीशे हैं ये बेसिकली लेज़र लाइट, जोर से लेज़र लाइट सामने क्राउड की तरफ जो भीड़ होगी अगर उसकी तरफ मारने के लिए बनाई गई है। ये कुछ इस तरह से है, अगर कैमरामैन हमारे दिखा सके, इस गाड़ी का नाम है vehicle mounted laser dazzler for crowd control. ये जो आपको हरा कलर का पोर्शन दिखाई दे रहा है, ये इस तरह से लेज़र लाइट वहाँ से आएगी और जो भीड़ होगी उस पर ये सीधा ये टारगेट कर सकती है। और ये तो जाहिर सी बात है ये विदाउट ड्राइवर वाली गाड़ी नहीं है, लेकिन जब अगर आपके सामने कोई बहुत ज़्यादा भीड़ हो तो ये पुलिस या फिर आर्मी या फिर रैपिड एक्शन फोर्स इसे कंट्रोल कर सकती है। इसकी जो रेंज है जो लेज़र लाइट की है, वो 500 मीटर तक, यानी आधा किलोमीटर दूर भीड़ से भी ये लेज़र मार सकती है। अब अब ये सोच रहे होंगे कि ये आ, काम कैसे करती है, अगर लेज़र लाइट मारना तो क्यों, कौन सी बड़ी बात है। ये एक स्पेसिफिकली डिज़ाइन लेज़र लाइट है जो उसके ऊपर लगी हुई है। 15 वॉट की लगभग लेज़र लाइट होती है और ये जो लेज़र का स्पॉट है वो एक से दो मीटर का होता है। इससे होता ये है कि केवल कुछ समय के लिए टेम्पररीली जो किसी की आंख पर अगर ये लेज़र लाइट पड़ जाए तो कोई परमानेंट क्षति उसके शरीर में होती नहीं है। लेकिन अगर लेज़र लाइट आपके आंख में पड़ जाए, जो स्पेसिफिकेशन मैंने बताया पंद्रह वॉट का, और जो लेज़र का जो स्पॉट है ये लगभग एक से दो मीटर का स्पॉट होता है, जहाँ पर एक से दो मीटर का समझिए आपकी ये जो एग्जैक्टली जो लाइट निकलेगी ये एक से दो मीटर का स्पॉट यानी कि एक वृत्ताकार आकार में होगी, और वो अगर उसके सामने उस रेंज में कोई भी आ जाएगा तो उसकी जो क्षमता है, शारीरिक क्षमता है, ना केवल देखने की बल्कि शारीरिक क्षमता काफ़ी घट जाएगी। तो अगर कोई क्राउड बढ़ रहा है, हमने देखा होगा rapid action force water cannon का इस्तेमाल करते हैं, तेज़ गति से पानी क्राउड पर डालने की कोशिश करते हैं, लेकिन क्राउड तब जाके तितर बितर होती है, उसमें भी से भी पाँच दस परसेंट लोग वहीं पर रह जाते हैं। लेकिन ये लेज़र लाइट जब आप पर मारी जाएगी आधी किलोमीटर दूर से भी, तो क्राउड में जो भी लोग होंगे उस रेंज में आएंगे, उनको कोई परमानेंट उनके शरीर में कोई तकलीफ नहीं होगी। लेकिन उस समय के लिए इस इंटेंस एकदम हाई रेडिएशन जो सोर्स है लेज़र का, वो आपकी देखने की और शारीरिक क्षमता दोनों को काफ़ी कम कर देगी। और इसे मैनुअली भी ऑपरेट किया जाता है। वजह यह है कि लेज़र लाइट के अलावा इसको इस तरह से डिज़ाइन किया गया है क्योंकि ये rapid action force, army, paramilitary, police कोई भी इसका इस्तेमाल कर सके। और जानबूझ के इसे इस तरह से मिलिट्री वाले व्हीकल के तौर पर बनाया गया है क्योंकि जो भी इस लाइट को लेकर भीड़ की तरफ बढ़ेगा वो जाहिर सी बात है कि एक रिस्क होगा कि भीड़ इस गाड़ी पर ना अटैक करे। इसीलिए इस गाड़ी को भी एक कॉम्बैट तरीके से एक उस उस सिचुएशन के लिए, उस समय के लिए बनाया गया है जब भीड़ इस पर पत्थरबाजी करे। कश्मीर में ये काफ़ी इस्तेमाल हो सकता है, रैपिड एक्शन फोर्स द्वारा कई शहरों में इसके इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इस तरह से ये एक व्हीकल डिज़ाइन किया है। तो ये आपने दोनों व्हीकल्स देखी जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है और आने वाले कुछ दिनों में जब इसे पूरी तरह से इंडक्ट कर लिया जाएगा तो ये न केवल आर्मी बल्कि पैरामिलिट्री, पुलिस और रैपिड एक्शन फोर्स इन सब के पास आपको दिखाई दे सकती है। तो ये इस तरह से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके न केवल पाकिस्तान और चीन के साथ टैकल करने के लिए बल्कि जो एंटी सोशल एलिमेंट्स होते हैं, असामाजिक तत्व होते हैं, जो एक लिमिट के बाहर जाते हैं प्रोटेस्ट करने के लिए, उन्हें भी कंट्रोल करने के लिए इस तरह की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है।
कैमरामैन हरिओम के साथ मैं आशीष सिंह, डेफ एक्सपो लखनऊ से इंडिया न्यूज़ के लिए।